नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update K9 Vajra-T guns को लेके है। अभी इंडियन आर्मी के पास ऐसे 100 गन्स मौजूद हैं, लेकिन इनको इस्तेमाल करने के बाद तुरंत ही आर्मी की तरफ से इसे एडिशनल 200 से 300 गन को खरीदने का फैसला किया गया था और फॉलोन ऑर्डर को प्लेस करने का प्लान किया गया था, जिसमें अलग-अलग बैच में 200 से 300 गन को खरीदने का फैसला किया गया था। अभी भारत सरकार की तरफ से एक और बड़े कदम को उठाते हुए इंडियन आर्मी को 100 नए K9 Vajra-T howitzers को देने का फैसला किया जा रहा है। ये फैसला आने वाले अगस्त के महीने में होने वाली कैबिनेट कमेटी की मीटिंग में हो सकती है। आपको बता दें कि पहले से ही 100 K9 Vajra-T guns को 2022 में एल एन टी की तरफ से इंडियन आर्मी को डिलीवर किया गया था। यह howitzer South Korean company Hanwha Defence की तरफ से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भारत में बनाए गए थे और इनिशियली इनको डेजर्ट कंडीशन में डिप्लॉय करने के लिए खरीदा गया था, लेकिन 2020 में china के साथ लद्दाख में स्टैंड अप के दौरान इनकी यूजेस माउंटेन एनवायरनमेंट में भी काफी सक्सेसफुल रहा था, जिसके बाद इनकी फॉलोन ऑर्डर को प्लेस करने का फैसला किया गया था और सेकेंड फेज में खरीदे जाने वाले के नाइन गन्स में स्पेशल वेंटिलेशन किट को इंटीग्रेट करने का फैसला भी किया गया था और इन गन्स को स्पेशली लद्दाख और माउंटेन रीजन में डिप्लॉय किया जाएगा। नए गन्स भारत को 2028 के आसपास प्रोग्रेसिवली डिलीवर करने की बात किया जा रहा है, जो कि इंडियन आर्मी की आर्टिलरी कैपेबिलिटीज को और भी मजबूत बनाने के साथ साथ हमारे बॉर्डर एरिया को और भी ज्यादा सुरक्षित करने में मदद करने वाले हैं। अगला अपडेट इंडियन एयरफोर्स के नए मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के बारे में है। तो अभी इंडियन एयरफोर्स की MTA टेंडर में पार्टिसिपेट करते हुए लॉकहीड मार्टिन, जो कि इंडियन एयरफोर्स को 40 से 80 नए मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को सप्लाई करने की रेस में है, उसने दो इंडियन पार्टनर को आइडेंटिफाई कर लिया है, जिसमें से एक Tata Lockheed Martin Aerostructure Limited और दूसरा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है। Tata Lockheed Martin Aerostructure Limited, जो कि टाटा एडवांस सिस्टम और लॉकहीड मार्टिन का एक जॉइंट वेंचर है, यह अब तक C-130J super Hercules aircraft की एम्पेनेज असेंबलीज का एक सिंगल ग्लोबल सोर्स रहा है, जिस वजह से ये पार्टनरशिप लॉकहीड मार्टिन को इंडिया में C-130J aircraft की लोकल प्रोडक्शन के लिए स्ट्रॉन्ग कंटेंडर बना रहा है। दूसरी तरफ एचएल की बात करें तो एचएल के साथ पार्टनरशिप लॉकहीड मार्टिन को एक वेल एस्टेब्लिश्ड इंफ्रास्ट्रक्चर और एक्सपर्टीज का फायदा उठाने का मौका दे सकता है। एचएल के पास सभी एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने की काफी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, जो कि आगे चल के C-130J aircraft को भारत में बनाने में काफी मदद कर सकती है। इस टेंडर के अंदर अभी लॉकहीड मार्टिन को एम्ब्रेयर की तरफ से और एयरबस की तरफ से काफी कंपटीशन दिया जा रहा है। एयरबस की तरफ से यहाँ पर अपनी A400M Atlas को प्रपोज किया जा रहा है, जबकि एम्ब्रेयर की तरफ से यहाँ पर अपनी C-390 aircraft को ऑफर किया जा रहा है। ये दोनों एयरक्राफ्ट लॉकहीड मार्टिन की C-130 सुपर हरकुलस के मुकाबले लार्जर कार्गो कैपेबिलिटीज को प्रोवाइड करते हैं, लेकिन इंडियन एयरफोर्स के पास पहले से ही बारह C one thirty J super Hercules aircraft मौजूद है, जो ऑपरेशनल फैमिलियरिटी का एक सिग्निफिकेंट फैक्टर हो सकता है। यानी कि जो एयरक्राफ्ट हम पहले से ऑपरेट कर रहे हैं तो उसे ऑपरेट करना हमारे लिए किसी दूसरे एयरक्राफ्ट के मुकाबले काफी आसान होने वाला है, चाहे वो ऑपरेशन के मामले में हो या फिर मेंटेनेंस के मामले में हो। इंडियन एयरफोर्स अभी भी MTA प्रोग्राम पर डिसीजन लेना बाकी है, लेकिन जल्दी ही इसको लेके ऑफिशियल टेंडर फ्लोट करने की उम्मीद किया जा रहा है। अगला अपडेट भारत और रशिया की तरफ से, और अभी ये पार्टनरशिप एक नए मुकाम पर पहुंचने वाली है। हमारी आर्मर्ड व्हीकल निगम लिमिटेड की तरफ से ये अनाउंस किया गया कि वो अभी रशियन कमाज 53949 typhoon -k क्लास की व्हीकल को india में लाइसेंस प्रोडक्शन के तौर पर मैन्युफैक्चर करने वाले हैं। ये व्हीकल हर तरह के एनवायरनमेंट में इंडियन आर्मी के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। typhoon -k क्लास के व्हीकल कुछ इस तरीके से डिजाइन किए गए हैं जो कि इनको माइन और बैलिस्टिक प्रोटेक्शन को प्रोवाइड कर दिया और 8 केजी तक की टीएनटी के ब्लास्ट से भी ये व्हीकल उसके अंदर बैठने वाले जवानों को सुरक्षित रखने की ताकत रखता है। इसके अलावा ये व्हीकल काफ़ी वर्सेटाइल है। ये ना सिर्फ पर्सनल और मिलिट्री कार्गो को कैरी कर सकता है, बल्कि इसमें ज़रूरत पड़ने पर अलग-अलग तरह की टेक्निकल सिस्टम्स और वेपन्स को माउंट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। आप कह सकते हैं कि ये कंप्लीट पैकेज है। और रही बात परफॉर्मेंस की, तो ये typhoon -k क्लास के व्हीकल ऑफ रोड कंडीशन में भी बहुत ही आसानी से ऑपरेट करते हैं। इनका हाइड्रोन्यूमेटिक सस्पेंशन सिस्टम इंश्योर करता है कि ये किसी भी तरह के ट्रेन में स्मूथली ऑपरेट कर सके। ये व्हीकल लगभग 1.5 मीटर तक की डीप वाटर को आसानी से क्रॉस कर सकता है और लगभग 30 डिग्री तक की चढ़ाई को आसानी से क्लाइंब भी कर सकता है, जो कि इनको एक बेहतरीन एम्फीबियस प्लेटफॉर्म बना सकता है। इसमें एक पावरफुल डीजल इंजन का इस्तेमाल किया जाता है जो कि इनको 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में दौड़ने की ताकत देते हैं और एक बार फ्यूल करने पर लगभग 1000 किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर कर सकते हैं। फिलहाल अभी इनको भारत में बनाना Start किया जाएगा, लेकिन आगे चल के इनको इंडियन आर्मी अपनी सर्विस में इंडक्ट करती है नहीं, ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन इसके अलावा भी अभी इंडियन आर्मी के पास कल्याणी एम फोर जैसे कुछ और इंडिजिनस ऑप्शन भी मौजूद है जिनको आर्मी जरूरत के हिसाब से कंसीडर कर सकती है। अगला update ballistic missile defence system की तरफ से है। अभी पता चला कि भारत एक और बहुत ही खास मिसाइल टेस्ट को करने की तैयारी कर रहा है जो देश की सुरक्षा को एक नए स्तर पर ले जा सकता है। भारत ने एक नोटिस टू एयरमैन यानी कि नोतम वार्निंग को इशू किया गया जो 17 से 26 जुलाई 2024 के बीच एयर स्पेस यूज को रेस्ट्रिक्ट करता है। उम्मीद किया जा रहा है कि ये सिग्नल है कि भारत की तरफ से पॉसिबली अभी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम को टेस्ट करने की प्लानिंग किया जा रहा है। ये टेस्ट वेस्ट बंगाल की एडी लॉन्च साइट से हो सकता है या फिर उड़ीसा में मौजूद अब्दुल कलाम आइलैंड से भी लॉन्च किया जा सकता है। ये स्पेकुलेशन है कि एडी वन इंटरसेप्टर मिसाइल का टेस्ट यहाँ पर किया जा सकता है, जो कि हमारी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम की फेज टू प्रोग्राम का क्रूशियल कंपोनेंट है। ये interceptor missile incoming ballistic missile को हाई अल्टीट्यूड पर जाके न्यूट्रलाइज करने के लिए डिजाइन किया गया है, लेकिन फिलहाल जब तक एक्चुअल टेस्ट को नहीं किया जाता है या ऑफिशियली डीआरडीओ की तरफ से कोई भी स्टेटमेंट को इशू नहीं किया जाता है, तब तक ये पूरी एक्यूरेसी के साथ बता पाना संभव नहीं है कि जो नोतम वार्निंग इशू किया गया है इसमें भारत किस मिसाइल की टेस्टिंग करने वाला है।
अगला अपडेट indian नेवी की तरफ से है। indian नेवी अपने मैरीटाइम सर्वेलेंस को बूस्ट करने के लिए रोटरी विंग ड्रोन को या यूएवी प्लेटफॉर्म को एक्वायर करने की कोशिश करने वाली है। इस सेगमेंट में अभी CAMCOPTER S one hundred rotary unmanned aerial system को कंसीडर किया जा सकता है। CAMCOPTER S-100 जो ऑस्ट्रियन कंपनी सीवेल का प्रोडक्ट है, ये एक हाईटेक अनमैन्ड एरियल सिस्टम है जो कि डे नाइट कंडीशन में ऑपरेट कर सकता है। जैसे कि हेलीकॉप्टर डिजाइन का यूएवी है तो ये वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग कैपेबिलिटी के साथ आता है और इसको लॉन्च करने के लिए किसी भी प्रिपेयर्ड एरिया की जरूरत नहीं पड़ती और इसको कहीं से भी लॉन्च करके रिकवर किया जा सकता है। सीवेल जिसका हेडक्वार्टर वियना में है, इसने अपनी indian पार्टनर वीएम टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करने का प्लान बनाया था। ये पार्टनरशिप भारत को एडवांस टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज को प्रोवाइड करेगी, जो कि आगे चल के भारत को इस तरीके के प्लेटफॉर्म को खुद मैन्युफैक्चर करने की कैपेबिलिटी देगी। CAMCOPTER S-100 की बात करें तो इसका रेंज करीब 200 किलोमीटर तक है और इसकी खास बात यह कि प्री प्रोग्राम जीपीएस पॉइंट के थ्रू ऑटोमेटिकली नेविगेट कर सकता है। इसका high definition payload high quality की इमेज और वीडियो को रियल टाइम में कंट्रोल स्टेशन को ट्रांसमिट कर सकते हैं और ये फ्लाई बाय वायर टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जिस वजह से काफी स्टेबल उड़ता है और इसको कॉम्प्लेक्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनवायरनमेंट में मिशन को कंप्लीट करने की क्षमता देते हैं। और अगर आगे चल के इसको Indian आर्मी में इंडक्ट किया आता तो ये Indian आर्मी की मैरीटाइम सर्वेलेंस और रिकॉनेंस कैपेबिलिटीज को कई गुना तक बेहतर भी कर सकता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।